गुलाब के पौधे को वास्तुशास्त्र में बहुत ही महत्वपूर्ण बताया गया है। वास्तु में भी गुलाब के प्यार का प्रतीक माना गया है। वहीं ज्योतिष शास्त्र में गुलाब का संदर्भ मां लक्ष्मी से बताया गया है। वास्तु शास्त्र के मुताबिक घर में गुलाब का पौधा लगाने से सुंदरता बढ़ने के साथ ही सकारात्मक ऊर्जा का संचार होता है। इसके अलावा अगर आपकी लव लाइफ में कुछ समस्याएँ आ रही हैं तो आप गुलाब से जुड़े कुछ उपाय कर इन समस्याओं से छुटकारा पा सकते हैं। आज इस आर्टिकल के ज़रिए हम आपको गुलाब से जुड़े कुछ आसान वास्तु टिप्स बताने जा रहे हैं। ये टिप्स आपकी ज़िंदगी में फिर से प्यार भर देंगे। किस दिशा में लगाएँ गुलाब का पौधा? वास्तु शास्त्र के मुताबिक घर में गुलाब का पौधा लगाने के दौरान आप इसे दक्षिण पश्चिम दिशा में लगाएँ। लाल फूल लगाने के लिए दक्षिण पश्चिम दिशा सबसे अच्छी मानी जाती है। इस दिशा में गुलाब का पौधा लगाने से घर के मालिक की सामाजिक प्रतिष्ठा में बढ़ोतरी होती है। पारिवारिक समस्या के लिए करें ये उपाय ज्योतिष और धार्मिक मत के अनुसार। अगर किसी व्यक्ति की फैमिली में कोई समस्या चल रही है तो मां लक्ष्मी को हर शुक्रवार को लाल गुलाब अर्पित करना चाहिए। मां लक्ष्मी को लाल गुलाब अर्पित किए जाने से घर में सकारात्मकता का वास होता है। इसके साथ ही मां लक्ष्मी का आशीर्वाद बना रहता है। मां लक्ष्मी की कृपा से धन संबंधी परेशानियाँ खत्म हो जाएँगी। लव लाइफ के लिए गुलाब के उपाय। जिन लोगों की लव लाइफ में समस्या चल रही हो तो वह अपने बेडरूम में एक कांच के बर्तन में पानी भर कर रखें। इस पानी में गुलाब की कुछ पत्तियाँ भर कर दें। इस पानी और गुलाब की पत्तियों को रोज बदलते रहें। प्रतिदिन यह उपाय करने से आपकी लव लाइफ में फिर से प्यार वापस आ जाएगा। आर्थिक समस्या के लिए करें उपाय। आर्थिक तंगी से बचने के लिए भी गुलाब का फूल काफी कारगर है। वास्तुशास्त्र के मुताबिक शाम को आरती के दौरान मां लक्ष्मी के चरणों में गुलाब का फूल अर्पित करना चाहिए। प्रतिदिन ऐसा करने से आपको धीरे धीरे आर्थिक समस्याओं से राहत मिल जाएगी। इसके अलावा शुक्रवार के दिन मां दुर्गा को पाँच गुलाब की पंखुड़ी को पान के पत्ते में रखकर अर्पित करना चाहिए। यह उपाय करने से आपको जल्द ही पैसों की समस्या से राहत मिलेगी।